तो फाइंड आउड इक्विलेंट रेजिस्टेंज बाई नूडल मेथड अभी तो हम थोड़ा सा और लेंटी कर रहें लेकिन इसको अभी जो कर रहें इससे भी शॉट कर देंगे जैसे ही मैं आपको सबसे लास सिमिट्री अपोजिट पाथ सिमिट्री पड़ाऊं तो आपक सर्किट नहीं बहुत ही बेसिक ठीक है न या आपको एक्विलेंट रिजिस्टेंज निगालना है बिट्रीन ए एंद बी यहां पर कोई भी आपको सीडीज पैरलल में आपको नहीं दिखेगा कोई सीरीज पैरलल कॉंबिनेशन यहां पर नहीं है तो आप नोडल मेथट आपको क्या करें आपको अभी तो नोडल ही आता है फिर मैं आपको थोड़ा सा लिखाऊंगा भी कौन सा मेथट पहले देखने तो अभी कोई अभी आपको एक ही चीज आती है और कुछ आता है इ दूसरे पॉइंट पर जिन पॉइंट के बीच ए और बी के बीच एक्वेलेंट निकालना है तो नोडल मेथट यह कहता आप एक जगे जीरो माल लो एक जगे भी माल ठीक है ना तो आपने अगर कुछ भी आई का रेशियो कहीं से निकाल दिया वही तो एक्वेलेंट रिज करेंट माल ले लिच्ट से आई करेंट अगरा वी गायी का रेशियो निकाल देतो तो दैट विल बी कॉल्ड एक्वेलेंट रिजिसी कह से तौच क पता होना चाहिए तो इसलिए देखओ क्या मैथज़ एक्वेलेंट सर्कृट के लिए कैसे यूज चीज़ पहले तो आप टेमिनल पर जीरो मालनों दूसरे पर चैपिटल भी वह धिक है ना एक टेमिनल पर जीरो मालनों और दूसरे टार्मिनल पर क्या है कि आप दिखो इसको प्रेटरी लगाते हो भी हुट्वृ फिर भी आई का रेश्युए इक्विलेंट रिजिस्टेंस कहलाता है उन दोनों पॉइंट्स के बीच निकालना है वहां पर एक भी वोल्ट की बैटरी मानी जा सकते तो एक पर जीरो एक पर भी किदर भी मानलो आप इसका कोई रूल नहीं इससे आप इधर मानलो जीरो मानलो कोई फरक ने पर ठीक है ना आपको पोटेंचल कहां के नहीं पता यहां के नहीं सकता तो यहां का वैल दो यहां का और मानलो आप तो फिलाल आप मानलेंगे पिर बहुती माना यहां का विरी विवल रीड्यूस हो जाए है इसको आप अपने आप एक्स की तं में लिकने लग wonderful मैने अप इसे here यहां का x माना यहां का य माना तो क्या करा आपने x को हाइस पोटेंशल पर मानते भी लिख दीजिए तीन रस्ते जा रहे एक से देख रहे हैं ठीक है और इस डारेक्शन में कितना जा रहा है एक्स माइनस वी अपॉन फाइव इक्वल टू जीरो ऐसे ही आप इसके लिए लिखिए इस वाले वाई के लिए लिख दीजिए जो वाई अन्नोन है हर नोड के लिखनी पड़ती हैं दो नोड वाला चाहिए पहले हम से एक में सारे का तो यहां पर हम को एक्स पता था दूसरा नहीं पता था मानना पड़िए तो वेरीबल में कभी कोई दिक्कत नहीं होटा में इस जादा में हमको नहीं जाना पड़ता है उससे पहले समेट्री आप देख लेते हैं तो अपने आपी रिडियूज हो जाते हैं नंबर ओफ एर लग रहा है सबको समझ में आ गया कि कैसे आपको एंडिल करना है तो एक्स और वाई दोनों आ गया आपके ठीक है ना अब आप यह करेंट आई लिख सकते हैं आई वन प्लस आई जब दोनों एक्स वाई पता पड़ गया तो आपको वी की टम यह होगा एक जगे आपको जी कई सको अंड्रेड और दो पांसो अजार कुछ माल लेते हैं कोई मतलब नहीं हो सीचा ठीक है ना आप कैपिटल वी की टर्म में सब निकाल लो एक्स और वाई आपका तो कितना हो गया फाइफ ओम में करेंट आई वन कितनी हो गई फाइफ ओम में करेंट हो जाएगे आपक जिआ दो एक्स कितना है थाहएज थो एक्वाई वाई ट्वं की टो डिडिशन दो ये कहन तो इसका इक्विलेंट रिजिस्टेंस कितना क्यालाएगा आपका सेविन क्याला ठीक है ना सॉल ध्यान से करिएगा इसका जब दो वेरियेबल्स हो जाते हैं तोड़ा गलती होने की चांक पड़ जाते हैं ठीक है ना कोशिश तो यह करेंगे कि दो भी हम आईडी हो जाए ए मिकालना है वहाँ पर एक पर जीरो दूसरे पर कैपिटल वी और फिर सारे अन्नोन मेरियेबल्स इन टरम्स ऑफ कैपिटल वी और फिर आप टोटल मैटरी से चलने वाली आई लिखोंगे इन टर्मस ऑफ गिविन रिजिस्टेंस से ठीक है ना तो वहां से आपका वी बाई का रेशियो जो आएगा वैट विल भी एक्वाल टो एक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आफ बिट्वीन दोस टू पॉइंट्स ठीक है चलिए तो हम इसको और अप्लाई करते हैं शायर या फिर हम सुमेट्री में एंटर कर गहें देखना करें